तो फाइनली गाइज हम पे भी किसी ने तरस खा के X Suit दे दिया फ्री में। भाई साहब पहली बार मुझे इतनी महंगी चीज़ फ्री में मिली है भाई, दिल को काफ़ी तसल्ली हो रही है। अब आपको मैं फुल स्टोरी बताता हूँ कि मेरे को ये फ्री में कैसे मिला X Suit. तो रात को मैं शॉर्ट्स रिकॉर्ड कर रहा था, जैसा कि आप सभी को पता होगा मेरा एक सेकंड चैनल भी है जिसका नाम है पारस गेमर, तो उस पर मैं शॉर्ट्स अपलोड करता हूँ। तो उस चैनल के लिए मैं शॉर्ट्स रिकॉर्ड कर रहा था, काफ़ी दिन से मैंने शॉर्ट्स अपलोड नहीं की और ये मैच मेरा काफ़ी अच्छा जाता है और मैच से बाहर निकलते ही मुझे फ्री में X Suit मिलता है। कैसे मिलता है अभी आपको मैं लाइव दिखाता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर देखो होता क्या है मेरे साथ इस वाले मैच के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं लूट कर लेता हूँ। तो लूट वगैरह कंप्लीट करने के बाद मुझे पीछे से साउंड आता है और पता चलता है कि पीछे कोई है, और जाके पता चलता है कि ये एक बोट है। बोट मारने के बाद अभी मैं पूरी एक टीम को मारूंगा, वो भी काफ़ी गंदे तरीके से। तो यहाँ पर मैं बोट की एम फोर उठाता हूँ और आगे की तरफ जाता हूँ, जहाँ पर मेरा रैंडम टीममेट नॉक हो जाता है और इसको बचाने की मैं पूरी कोशिश करता हूँ। यहाँ पर मैंने एक नॉक किया, नॉक करने के बाद मैं बिना सोचे समझे सीधा पुश कर देता हूँ बंदे पे। पुश करने के बाद मुझे हल्का सा साउंड आता है इधर की तरफ से और मैं ए के एम निकालता हूँ और साउंड मेरे को एकदम से ही आता है और मैं इस पर फायर कर देता हूँ, जिगल दे के थोड़ा सा हल्का फुल्का हिल के इसको मार देता हूँ। मारने के बाद जब मैं देखता हूँ बंदे की एचपी काफ़ी कम है, अगर मैं इसे रिवाइव ना देता तो यहाँ पर ये मर जाता। तो यहाँ पर मैंने इसे पहले रिवाइव देने की कोशिश की। रिवाइव देने के बाद सीधा मैंने पुश किया। पुश करने के बाद मुझे साउंड आता है, मैं रैंडम फायर देता हूँ और पता चलता है कि दूसरी तरफ है बंदा और उसको मैं फटाफट से नॉक करता हूँ। नॉक करने के बाद जैसे ही मैं जाता हूँ आगे देखता हूँ एक बंदा रिवाइव कर रहा है, उसको भी मारता हूँ। यहाँ पर ईजी क्लच होता है और काफ़ी मतलब कि आसान तरीके से इन्हें मैंने मार दिया। और मैं यहाँ से बग्गी लेके निकल रहा था। इस वाली सुपर पावर जो ये एबिलिटी मिल रही है इसका काफ़ी फ़ायदा है। जैसे आप क्रॉस भी करते हो ना, अगर रास्ते में कोई बंदा है तो पता चल जाता है। यहाँ पर गोलियाँ चली, सबसे पहले तो गोलियों के साउंड से मुझे पता चल गया इधर बंदा है और अभी फाइट हुई है। तो यहाँ पर मैं आगे जाता हूँ, मुझे पता चल जाता है कि बंदा पेड़ के पास ही है, ठीक है। तो अब मेरे पास वो वाली एबिलिटी तो थी नहीं जिससे कि पता चल जाए कि बंदा कहाँ पर है, या फिर स्कैनर लगा के मैं देख लूँ जिससे ई एस पी बोलते हैं हम, तो वो नहीं थी मेरे पास पावर। तो मुझे कंफ्यूजन थी कि वो पीछे वाले पेड़ पे है या आगे वाले पेड़ पे है। तो जैसे ही मैं नेट फेंकता हूँ तो नेट फेंकने के बाद बंदा निकलता है बाहर, दोनों पेड़ पे मैं नेट फेंक देता हूँ और इसको मैं जंप एंड शूट देता हूँ। जंप एंड शूट करने के बाद ये भी काफ़ी जिगल देता है, मैं भी इसको हिल हिल के काफ़ी मारता हूँ, जिगल देता हूँ। और इसे मारने के बाद कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ, तभी मुझे पता चलता है कि इसका जो टीममेट है इसको कवर दे रहा है। और यहाँ पर मैं फटाफट से हीलिंग करता हूँ। हीलिंग करने के बाद गाड़ी उठा के इसके टीममेट को देखो कैसे मारता हूँ, भाई गलत तरीके से मरता है वो तो, उसकी किस्मत पे तो भाई मुझे दया आ रही है। तो यहाँ पर मैंने हल्का सा स्मोक कर लिया। स्मोक इसलिए किया ताकि उसके टीममेट को लगे कि मतलब स्मोक के अंदर ही है, वो नेड करता है और मैं वहां से निकल जाता हूँ, उसका नेड आगे ही फट जाता है स्मोक के पास। और यहाँ पर आता हूँ मैं लोकेशन चेंज करके उसे मारने की कोशिश करता हूँ और ईजी मारता हूँ और उस बंदे को पता भी नहीं चलता कि किस तरीके से मैंने उसे मारा। और मैं गाड़ी लेके यहाँ से निकलता हूँ और इस वाली एबिलिटी का फ़ायदा देखना आप, यहाँ से मैं क्रॉस कर ही रहा था। अब छोटे मैप की तरफ देखो, देखना छोटे मैप की तरफ यहाँ पर देखना आप, देखो रेड रेड हो गया ना, घेरा से बन गया। तो यही एबिलिटी का फ़ायदा है कि आपको पता चल जाता है कि बंदा कहाँ पर है। तो मुझे एक आइडिया हो गया था कहाँ पर वो रेड रेड हुआ छोटे मैप में। तो यहाँ पर मैं गाड़ी लेके आता हूँ दोबारा से, जैसे ही रेड रेड होता है मैं गाड़ी रोक लेता हूँ और तभी मुझे हल्का सा साउंड भी आ जाता है बंदे का और मैं फटाफट से ऊपर की तरफ जाता हूँ। ऊपर की तरफ जाने के बाद थोड़ा सा टीपीपी लेता हूँ और पता चलता है कि वो छत पे है। छत पे जाता हूँ एंड यहाँ पर ईजी से नॉक करता हूँ। ये तो काफ़ी टट्टी प्लेयर था, पता नहीं कौन सी दुनिया में था ये, इसको पता ही नहीं चला कि बंदा आके इसको मार भी गया। तो ये इंडो लॉबी थी, इंडो लॉबी अच्छी लॉबी होती है, बट यहाँ पर कभी-कभी क्या होता है ना, थोड़ी सस्ती लॉबी लग जाती है। तो उस टाइम यही हुआ था और रात का समय था यार, ऐसे ही होता है। अब मुझे पता था कि इसका जो टीममेट है इसे रिवाइव करने जरूर आएगा और वैसा ही होता है, और इसका टीममेट जैसे ही रिवाइव करने आता है और इसको मैं ईजी तरीके से मार देता हूँ। अब यहाँ पर इनके साथ मैं मजे लेता हूँ, मुझे लगता है कि इसका कोई और टीममेट भी इन्हें बचाने के लिए आएगा, तो मैं वेट करता हूँ। कंप्लीट मैं किसी को नहीं करता, काफ़ी कम टाइम ही ऐसा होता है कि मैं कंप्लीट करता हूँ किसी को। और यहाँ पर मैं दोनों के साथ मज़े लेता हूँ, एक एक गोली करके मारता हूँ ताकि ये चिल्ला चिल्ला के अपने टीममेट को बुलाएं और उनको भी मैं मार सकूँ। बट कोई भी इन्हें बचाने नहीं आता, तो दोनों को मैं फटाफट से मारता हूँ और इधर से निकलता हूँ। तो फटाफट से इन्हें मारते हैं सबसे पहले तो। अब यहाँ पर मेरा मूड काफ़ी ख़राब हो जाता है क्योंकि यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर मैं तीन बंदों को नॉक कर देता हूँ और एक ग्लिच की वजह से मैं मर जाता हूँ। कैसे मरता हूँ देखना, एक को नॉक किया, इसको मैं कंप्लीट नहीं करता, दूसरे को नॉक करता हूँ, दूसरे को नॉक करने के बाद मैं तीसरे को नॉक करने की कोशिश करता हूँ, बट एक कंप्लीट हो जाता है और तीसरा नॉक हो जाता है। देखो तीसरा नॉक हो गया और एक कंप्लीट हो गया, ठीक है, एक बंदा बचा है सिर्फ। अब मैं क्या करता हूँ, मैं पुश करता हूँ और जब मैं गाड़ी में पुश करता हूँ तो मैं एग्जिट के ऑप्शन पे तीन चार बार क्लिक करता हूँ। गाड़ी जब मेरी स्लो होती है बट मैं गाड़ी से उतर ही नहीं पाता और बिना उतरे ही मर जाता हूँ। और यहाँ पर मुझे इतना गुस्सा आता है, इतना गुस्सा आता है, इतना गुस्सा आता है, मैं देखता भी नहीं क्योंकि मैं रैंडम खेल रहा था, तो मैं सीधा एग्जिट करता हूँ। और मेरे को काफ़ी मतलब कि बेकार लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि मैं गेम ही डिलीट कर दूँ। और जैसे ही मैं बाहर आता हूँ मेरा गुस्सा शांत हो जाता है। जैसे ही मैं यहाँ पर लॉबी से निकलता हूँ बाहर और यहाँ पर मुझे नोटिफिकेशन आता है कि किसी ने तुम्हें X Suit गिफ्ट किया, और भाई मैं खुश हो जाता हूँ। खुश होने के बाद मैं इतना खुश हो जाता हूँ, इतना खुश हो जाता हूँ कि मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूँ। अब मैं सोच में पड़ जाता हूँ कि आया क्या था। अब मैं इन्वेंट्री खोलता हूँ और ऊपर नीचे मतलब सब जगह देख लेता हूँ भाई कहाँ पर आया ये। X Suit ही लिखा था, लिखा तो X Suit ही था क्योंकि पहली बार मिला था, इतनी आ, अलग टाइप की चीज़ कभी किसी ने गिफ्ट की नहीं। मैं सब जगह देखता हूँ कि क्या आया था, कुछ तो आया था, मुझे पहले नहीं पता चलता कि X Suit आया था। मैं देखता हूँ ऊपर नीचे करता हूँ, फिर मैं देखता हूँ कि क्या पता जहाँ पर पॉपुलैरिटी वगैरह क्रेट वगैरह होती है वहाँ पर कुछ कार्ड सा आया हो जिसके जिसे हम क्लेम कर सकें और हमें X Suit मिल जाए। अब मैं सारी चीज़ें छान मार लेता हूँ, मुझे समझ नहीं आता वो नोटिफिकेशन आया क्यों था।
अब ये लाइव रिकॉर्डिंग है, उसके बाद वॉइस ओवर कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर मैं मेल बॉक्स में जाता हूँ, मेल बॉक्स में जाने के बाद भी मुझे पता नहीं चलता कि हुआ क्या। अब मुझे अचानक से पता चलता है कि भाई गिफ्ट वाले पे कुछ रेड रेड बना हुआ है, और मैं गिफ्ट वाले पे जैसे ही क्लिक करता हूँ और मुझे पता चलता है कि भाई किसी ने मुझे ये अपना X Suit गिफ्ट किया है। और भाई साहब अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं रिकॉर्डिंग को करता हूँ बंद और फिर मैं दोबारा से रिकॉर्डिंग ऑन करता हूँ और माइक लगाता हूँ। देखो रिकॉर्डिंग बंद की, अब मैं आऊँगा असली वीडियो से जहाँ से मैंने वॉइस ओवर साथ साथ में की है। अभी तो मैं आ, बाद में वॉइस ओवर कर रहा हूँ। अब देखो ओरिजिनल वीडियो जो X Suit क्लेम करने वाली वीडियो है। तो भाई साहब अभी मैंने दोबारा से रिकॉर्डिंग ऑन की है और उस टाइम पर मैं शॉर्ट्स रिकॉर्ड कर रहा था अपने सेकंड चैनल के लिए। जैसा कि आप सभी को पता है मैं शॉर्ट्स डालता हूँ। तो मैं मैच से बाहर आता हूँ, अचानक से मुझे पता चलता है कि भाई मेरे को किसी ने X Suit गिफ्ट किया है। अभी मैं देखो वर्कशॉप पे जाता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ X Suit पे, तो मेरे पास कोई भी X Suit नहीं है और मेरे पास पंद्रह हज़ार यूसी थी, मतलब साढ़े पंद्रह हज़ार से ऊपर थी। मैं X Suit निकाल सकता था, बट X Suit यार निकालना बहुत पैसे इन्वेस्ट करने वाली बात थी पबजी के अंदर, जो कि मैं नहीं इन्वेस्ट करना चाहता था और उतने पैसे तो क्लेम भी नहीं कर पाता मैं अपनी वीडियोस डाल के। तो इस वजह से मैंने सोचा कि भाई X Suit नहीं निकालना चाहिए, नहीं तो मेरा मन तो बहुत था। बट भाई जब मैंने मेल चेक की और मुझे पता चलता है कि भाई मुझे किसी ने X Suit गिफ्ट किया है, तो सबसे पहले तो इसे हम क्लेम कर लेते हैं और ये रॉयल अभी कौन है उसके बारे में फिर आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ओ भाई साहब, ओ भाई क्या तगड़ी चीज़ लग रही है ना। जैसे ही मैं कलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, बूम गाइस मुझे मिल गया बिल्कुल फ्री में X Suit. अब ये X Suit मुझे क्यों गिफ्ट किया, किसने गिफ्ट किया वो आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पर कैंसिल करता हूँ एंड यहाँ से बैक कैसे जाना है, शेयर भी कर ही देते हैं यार, इसको सेव कर लेते हैं। ओके सेव हो गया, बैक कर लेते हैं और यहाँ पर चलते हैं लॉबी में और देखते हैं कहाँ मिला हमें X Suit. तो अब चेक कर लेते हैं X Suit आया कि नहीं। अभी भी नहीं आया यार, आ जाना चाहिए था वैसे। ओह ये कार्ड सा मिला है कोई, तेरह दिनों के लिए ये कार्ड है, मतलब कि तेरह दिन तक मैं इसे ओपन कर सकता हूँ। तो भाई क्या लग रहा है यार ये X Suit है ना, ओ भाई खतरनाक ओपी। तो पहली बार मुझे कोई X Suit या फिर इतनी बड़ी चीज़ किसी ने गिफ्ट की है, तो इसे सबसे पहले ओपन करते हैं। और ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मुझे बिल्कुल फ्री में X Suit मिल गया। अब ये मुझे फ्री में मिला है, आप सभी को फ्री में नहीं मिल सकता क्योंकि ये मुझे किसी ने गिफ्ट किया तो मुझे फ्री में मिला है ना। अब आप में से किसी एक लकी विनर को ये फ्री में मिल सकता है, कैसे मिल सकता है वो आपको मैं बताता हूँ। जैसे कि जिस बंदे ने मुझे ये X Suit गिफ्ट किया ना, उसका एक चैनल है और उसका चैनल जो है ना वो अभी इतना ग्रो नहीं हुआ है, वो काफ़ी दिन से वीडियोस अपलोड कर रहा है और काफ़ी दिन से मतलब कि मेहनत कर रहा है। तो अभी वो क्या है ना कि पहले क्या था वो रेगुलर नहीं था यूट्यूब पे, अभी वो रेगुलर होना चाहता तो उसने मेरे को बोला था कि आप मेरा यूट्यूब चैनल प्रमोट कर देना है ना। और मैं आपको और आपके एक सब्सक्राइबर को X Suit गिव वे करूंगा, मतलब कि एक तो उसने मुझे गिफ्ट कर दिया और एक हमारे किसी सब्सक्राइबर को वो गिफ्ट देगा जब उसके बीस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे। अभी उसके शायद छः से सात हज़ार सब्सक्राइबर हैं एंड बीस हज़ार सब्सक्राइबर होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा जहाँ तक मुझे पता है। तो आप उसके चैनल को चेकआउट करो, उसके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उसने मुझे ये कैसे गिफ्ट किया उसकी वीडियो उसने अपलोड की है और मुझे बोल रहा था वो मैं वीडियो अपलोड करूंगा, क्योंकि जब मुझे X Suit मिला मैच से बाहर निकलने के बाद तब मैं उस बंदे के पास बात करने के लिए गया। तो अब ये सारी बातें कैसे मुझे पता चली कि उसने चैनल प्रमोट करवाना था अपना, तो जब उसने मुझे गिफ्ट किया तो मैं उसके साथ बात करने गया, उसके बाद की रिकॉर्डिंग है ये। तो फिर मैंने उससे पूछा कि तूने मुझे गिफ्ट क्यों किया, तो उसने बोला कि भाई तुमने अभी तक X Suit निकाला नहीं था और मेरे पास एक हज़ार से ज़्यादा कॉइन थे और मैंने तुम्हें गिफ्ट कर दिया, तुम मेरा थोड़ा सा प्रमोशन कर देना चैनल का और मैं तुम्हारे एक सब्सक्राइबर को भी दूंगा। तो मुझे ये डील अच्छी लगी, मैंने बोला मुझे भी दे दिया इस बंदे ने गिफ्ट और मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए भी सोच रहा है। और एक बात आपको मैं क्लियर कर दूँ, इस बंदे ने आज से काफ़ी मंथ पहले हमारे चैनल पे गिव वे करवाया था, बीस से पच्चीस रॉयल पास गिव वे किए थे इस बंदे ने। और ये मेरा काफ़ी अच्छा दोस्त उसी टाइम पे बन गया था, क्योंकि उस टाइम पे मेरा थोड़ा चैनल इतना ग्रो नहीं हुआ था, बट उस टाइम पे इसने मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए गिव वे किया था और उस टाइम पे काफ़ी सारी हेल्प भी की थी इसने मेरी। तो और ये सबसे अच्छी बात है कि ये बंदा पाकिस्तान से है और फिर भी इतनी मतलब हेल्प कर रहा है और इतना प्यार करता है हमारे साथ। तो मुझे ये बात काफ़ी अच्छी लगी, तो मैंने सोचा कि इसके साथ एक कोलैब करना चाहिए एंड इसके चैनल को थोड़ा सा बूस्ट देना चाहिए ताकि ये भी आगे जाके मेहनत करके बड़ा यूट्यूबर बने। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो में इसको दे देना चाहिए, मतलब कि प्रमोट कर देना चाहिए थोड़ा सा। तो जाके प्यार दिखाओ, जितने भी अपने सब्सक्राइबर हैं जाके thank you लिख देना उसके कमेंट में, Paras Official की तरफ से thank you. और आप सभी में से किसी एक बंदे को वो X Suit गिव वे करेगा और कैसे करेगा उसकी वीडियो में सारी डिटेल उसने बता रखी होंगी, तो जाके उसका चैनल एक बार चेकआउट करना। बाकी आपने देखा ही मुझे कैसे मिला भाई, मैं गेम प्ले से बाहर निकला, मैं अचानक से बोला, मैं मैंने बोला ये कैसे हो गया एकदम से। फिर मैं रिकॉर्डिंग बंद करके उस बंदे के पास गया, उस बंदे के साथ बात करने के बाद फिर मैं आया दोबारा से रिकॉर्डिंग ऑन की। पहले मैंने वॉइस ओवर नहीं की थी, पहले मैं सिर्फ गेम प्ले रिकॉर्ड कर रहा था, फिर बाद में मैंने माइक वाइक लगाया, उसके बाद रिकॉर्डिंग ऑन करके मैंने बोला जल्दी जल्दी से वीडियो शूट कर लेता हूँ यार, सही रहेगा। और काफ़ी अच्छा टॉपिक भी मिल गया मेरे को। और X Suit भाई काफ़ी महंगा है, आप सभी को पता ही है, कम से कम नहीं तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार यूसी लग जाती है तब जाके X Suit निकलता है। किसी किसी का तो भाई अस्सी हज़ार यूसी में भी नहीं निकलता। अब जिसने मुझे गिफ्ट किया है उसकी अस्सी हज़ार यूसी में निकली थी, उसने लाइव स्ट्रीम की थी, उस लाइव स्ट्रीम को भी आप देखना जाके, उसकी किस्मत इतनी घटिया थी बट उसने हमें गिफ्ट किया, उसके लिए बहुत thank you मेरी तरफ से। और उसके चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके उसको प्यार दिखाओ, कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा उसके चैनल का लिंक। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।